बोजपुरी खलनायक का है खुद का महल शुशील सिंग एक भोजपुरी फिल्म अभिनेता है उन्होंने कई भोजपुरी सुपरस्टार के साथ काम किया है वह भोजपुरी सिनेमा में अपने अभिने के लिए पूरे भारत में विशेश रूप से पूर्वी यूपी और बिहार में जाने जाते है और विदेशों में भी इनके बहुत से प्रशन सक इनके फिल्मों का आनंद लेते है वह बहुत प्रभावशाली और सुन्दर है शुशील सिंग को शिव मंदिर वाही बनाएंगे 2019 सयान जी दगाबाज 2019 और दुलन हम ले जाएंगे 2019 के लिए जाना जाता है तो क्या आप जानते हैं कि शुशील सिंग जी का घर घर नहीं एक सुन्दर महल है शुशील जी का घर बनारत से दूर धोकल गंज गाउं में है इनका घर एक महल है इनका घर वैसे तो गाउं में है पर इनके घर में हर एक सुविधा मौजूद है जो की एक शहर के घर में होती है शुशील सिंग जी भले ही अपनी काम के सिलसले में मुंबई में रहते हूँ मगर वो अपनी जन्मभूमी को नहीं भूले है शुशिल सिंग के घर में एक गौश आला भी है उनका घर फिल्मों में दिखाये जाने वाले घरों जैसा है उनके घर में उनकी पहली भोटकूरी फिल्म आज जो की नाना पाटेकर के साथ थी उसकी शूटिंग भी हुई थी और शुशिल सिंग जी की पहली भोजपूरी फिल्म कन्यादान की शूटिंग भी उनके घर में ही हुई थी उनके महल जैसे घर में आए दिन शूटिंग चलती रहती है उनके इसी घर में दवाजदीन सिद्ध की और रजनी कान्त की फिल्म भी शूट हुई थी उनके घर में बोजपूरी, हिंदी और साथ इंडियन फिल्म्स की शूटिंग चलती रहती है अगर आप वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो कर लीजिए धन्यवाद